भंडारा स्थानीय अपराध शाखा व भंडारा शहर पुलिस ने ज्वेलर्स को ठगने वाले गिरोह का पर्दाफाश कर एक महिला आरोपी समेत तीन आरोपियों को सोलापुर और सांगली से गिरफ्तार किया है और एक आरोपी फरार है।
पुलिस ने आरोपियों के पास से भंडारा शहर के लेदे ज्वेलर्स नामक दुकान से चुराए गए छत्तीस हजार रुपए मूल्य के सात ग्राम के सोने के दो जोड़ी झुमके और वर्धा जिले से चुराया हुआ दस ग्राम का सोने का मंगलसूत्र जब्त किया है। गिरफ्तार आरोपियों में सोलापुर जिले के नगर अकलुज निवासी रेखा पृथ्वीराज चौहान सांगली पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई थी। इस मामले में जांच पड़ताल करते हुए पुलिस ने आरोपियों को पकड़ने के लिए दो टीमें तैयार कर आरोपियों को उनके गांव से गिरफ्तार किया गया। यह कार्रवाई जिला पुलिस अधीक्षक वसंत जाधव, अपर पुलिस अधीक्षक अनिकेत भारती, उप विभागीय पुलिस अधिकारी संजय पाटिल के मार्गदर्शन में की गई। ऐसा मत पत्रकार परिषद में भंडारा स्थानीय अपराध शाखा के पुलिस निरीक्षक जयवंत चौहान, भंडारा शहर शाखा के थानेदार बारसी ने कहा है। सांगली जिले के ग्राम जत निवासी संजय अशोक सालुंखे और सोलापुर जिले के अकलुज कीर्ति नगर निवासी वाहन चालक तात्यासो प्रकाश सालुंखे शामिल हैं, जबकि महिला आरोपी आशा सालुंखे फरार है। आगे की जांच भंडारा पुलिस कर रही है। पवनी से INBCN NEWS के लिए प्रदीप घाटगे की रिपोर्ट।